क्या साइंस है कि twin flame separation and होता आपको दिखाई देगा या समझ में आएगा, या आप ये सोच रहे हैं कि आपके ही अंदर फीलिंग्स आ रही हैं कि वाह मेरा सेपरेशन ख़त्म होने वाला है, या कई बार इस तरह के भी सवाल करती हैं डिवाइन फेमिनाइंस कि हम twin flame journey में हैं तो इसका एंड रिजल्ट क्या होगा, क्या रिजल्ट है इसका। तो ये कुछ पॉइंट्स मैं लेकर आई हूँ जिसमें कि ये बता रही हूँ कि आपको ये लगेगा कि हाँ एंड रिजल्ट रीयूनियन है थ्री डी वर्ल्ड में। अब वो कभी भी हो सकता है, अम, किसी भी हालत में हो सकता है, क्योंकि मेरे पास ढेर सारी सिचुएशंस आती हैं तो मैं किसी एक का पर्टिकुलर नहीं ले सकती, इसलिए वीडियो सुनते समय आप पर्सनली मत लिया कीजिए किसी भी बात को, जिससे कि आप नाराज़ भी हो जाते हैं, नहीं ऐसा क्यों, हमें तो ये नहीं पता, हम तो ये नहीं एग्री करते। आप एग्री करें ना करें, आपकी सिचुएशन दूसरे की सिचुएशन नहीं है, तो जैसी आपकी सिचुएशन है आप उस चीज़ के उन शब्दों को एक्सेप्ट करें, बाकी को छोड़ दें, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि सेपरेशन ख़त्म होने वाला है तो आपको ये फील होगा कि यस it's feeling great. आपकी जो स्ट्रॉन्ग गट फीलिंग है वो आपको बताएगी कि सेपरेशन एंड होने वाला है और मैं खुद से रीयूनाइटेड हो रही हूँ, यानी कि पूरी तरह से अपने आप में बह रही हूँ, होलनेस में आ रही हूँ, कंप्लीट फील कर रही हूँ। ऐसा ये अचानक से किसी एक दिन आपको फील हो सकता है, इवन तब भी जब आप सोए हैं और अचानक से उठेंगे अर्ली मॉर्निंग और आप कहेंगे वाह बड़ा अच्छा लग रहा है आज तो। तो वो, वो आपके ऐसा नहीं है कि हार्मोन्स कुछ कह रहे हैं, ये असल में ये है कि आपका सेपरेशन एंड होने वाला है और आप कंप्लीटनेस में आ चुके हैं। दूसरा पॉइंट ये बताऊंगी कि you stop seeing angel numbers and synchronicities. जिस भी तरह के आपको एंजल नंबर्स वगैरह दिखते हैं या उनका नाम वगैरह सब जगह दिखता है, बर्थ डेट, ये वो बहुत कुछ दिखता है, तो वो सब दिखना कम हो जाएगा या बंद हो जाएगा कुछ टाइम के लिए। तो ये साइंस आपको आपकी सही डायरेक्शन को दिखाता है, सही राह को दिखाता है। तो राह मिल जाएगी आपको, राह मिल गई है। जैसे आपको लगेगा यस मैं तो अपने आप से कंप्लीट हूँ अपने आप में, तो फिर एंजल नंबर्स, एंजल्स भी अपना काम करके चले जाते हैं ना। ऐसा होता है कि वो तब तक पीछे पड़े रहते हैं कि देखो, समझो, करो, कुछ करो, एक्शन लो। इसलिए एंजल नंबर्स आपको बहुत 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 ज़्यादा दिखते हैं और जब आप अपने आप में आ जाते हैं तो एंजल नंबर्स दिखने कम हो जाते हैं। एंजल्स कहते हैं चलो अब दूसरों की मदद करने के लिए चलता हूँ, तो एंजल्स उस तरफ चले जाते हैं और आपको ये नंबर दिखने कम हो जाते हैं और आपको सही डायरेक्शन मिल जाती है और आप अच्छा फील करने लगते हैं। थर्ड साइन ये बताती हूँ कि you recognise your DM. आप अपने डीएम को पूरी तरह से रिकॉग्नाइज कर लेते हैं, पहचान लेते हैं और ये भी समझने लगते हैं कि हाँ ये मैग्नेटिक पुल जो है ये वाकई बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही अच्छा है। लेकिन ये मैग्नेटिक पुल अब फिज़िकल डिज़ायर की ओर इशारा नहीं करता है। आप अपने आप में हैं तो ये बड़े मज़े से आप अपनी ज़िंदगी को बिता सकते हैं। तो आप पूरी तरह से आपकी गट फीलिंग ये बता देती है यही मेरा डीएम है। और हो सकता है कि इससे पहले आप सोचे हो नहीं नहीं Twin Flame Journey कुछ नहीं होती है, सब बकवास है, ये है वो है, लेकिन इसके बाद आपको ये फील होने लगता है कि नहीं नहीं मैं गलत थी, I am sorry God, I am sorry divine. आप ऐसे ऐसे भी करेंगे और कहेंगे कि हाँ मेरा डीएम यही है और मैं डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में ही हूँ और मुझे बहुत कुछ मिल गया, बहुत कुछ इतना मिल गया कि ईश्वर का धन्यवाद आप करते नहीं थकेंगे, ऐसा हो जाएगा। नंबर फोर्थ पॉइंट है कि Twin Flame रिलेशनशिप की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं जो आपकी अभी तक आई, ये बस आती चली जाएंगी, आती और जाती चली जाएंगी। और अदर रिलेशनशिप्स की तरह जैसे होता नहीं है कि आज वो नाराज़ हो गया, आज वो नाराज़ हो गया, आज चौथा नाराज़ हो गया, आज पांचवा नाराज़ हो गया, तो ये चलता रहता है, तो छोटा मोटा चलता रहेगा। इसमें भी कुछ परमानेंट नहीं है, यानी कि Twin Flame Journey में ऐसा नहीं है कि सेपरेशन हो गया तो हमेशा के लिए हो गया, है ना। लेकिन हाँ, रीयूनियन परमानेंट रहता है, बट उसके बाद भी कुछ ना कुछ अप एंड डाउन की एनर्जी छोटी मोटी रहती है जो कि आप बड़े आराम से फिर हैंडल कर लेते हैं, क्योंकि आपका स्पिरिचुअल लेवल जो है वो दूसरे ही लेवल का पहुंच जाता है। तो इसीलिए मेरे Love Infinite चैनल का लोगों के नीचे भी वो लिखा है ना कंचित शाश्वतम, यानी कि कुछ भी परमानेंट इस दुनिया में, यूनिवर्स में नहीं है। जो कल था वो आज नहीं है, जो अभी दो सेकंड पहले मैंने बोला उसको मैं रिपीट नहीं कर सकती, वो हो गया सो हो गया। तो अब फिफ्थ पॉइंट ले लेते हैं कि आपका end result Twin Flame Journey का इसी तरह का होगा कि आपको ये फील होने लगेगा कि आपकी हार्ट बीट स्किप कर रही है, ऐसा होता है। जी हाँ, हार्ट एरिया में सेंसेशन आपको होने लगेगी और सेंसिटिव हार्ट बीट कई बार आपको ऐसा लगेगा कि स्किप भी हो गई है, तो हार्ट बीट स्किप होगी, वार्म सेंसेशन सी आ जाएगी, तो ऐसा फील होने लगेगा कि हार्ट चक्रा आपका बड़ी अच्छी तरीके से घूम रहा है, वर्टिकली भी हॉरिजेंटली भी। वर्टिकली घूमते हुए ऊपर की ओर जाएगा और इसी तरह से हॉरिजेंटली भी आपके चक्रास घूमते आपको फील होंगे। ऊपर की तरफ ही जाएगी आपकी एनर्जी, तभी आप समझिए कि आप रीयूनाइट हो चुके हैं अपने आप से और इस थ्री डी लेवल पर भी रीयूनाइट होने जा रहे हैं। और इसमें आपको यही फील होगा कि जब जैसे हार्ट बीट स्किप होती है ना, तो कई बार ऐसे सांस रुक सी जाएगी, तो इस तरह की फीलिंग्स भी आ सकती हैं। तो इसका मतलब यही है कि आपका डीएम भी उस टाइम पर सेम हार्ट बीट की प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं या हार्ट बीट का सेंसेशन फील कर रहे हैं, ठीक है। नंबर सिक्स है you feel them touch you. आपको ये फील ऐसा लगेगा कि वो आपको टच कर रहे हैं कहीं ना कहीं और किसी ना किसी रूप में। एक बार तो आपको बड़ा ही अजीब गरीब लगेगा कि नहीं, ये ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन सेकंड थर्ड टाइम ऐसे होने लग जाएगा तो आप एक्चुअल में उनकी फीलिंग्स को बड़ी अच्छी तरीके से समझ पाएंगे और उस समय काफ़ी कंफर्ट और सूदिंग भी आपको फील होने लगेगा। सेवेंथ साइन है कि twin flame journey का एंड रिजल्ट वो ये है कि you hear them और हियर हिम और हियर हर, जो भी है, ठीक है। तो आप अपने twin flame को सुनने लग जाएंगे, कम्युनिकेट करने लग जाएंगे, इतनी बातें होने लग जाएंगी बिना मुंह खोले ही, यानी कि टेलीपैथिकली एक दूसरे से क्वेश्चन एंड आंसर्स आपके होने लग जाएंगे। कुछ लोगों, कुछ लोगों को तो या कुछ डिवाइन फेमिनाइंस को तो फुल कन्वर्सेशन फील होता है कि कैसे वो एंट्री हुई, कैसे आए, क्या बात शुरू हुई, मैंने क्या कहा, कितनी आगे बात बढ़ी, क्या वो आर्ग्यूमेंट में गई या फिर, अ, सिंपली बात हुई और ओके टाटा बाय बाय तक बात चली गई। मतलब पूरा एपिसोड सा, उम, दिखाई सुनाई उनको देता है। It means आपका जो बॉन्ड है वो बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है और आपका इन एंड रिजल्ट रीयूनियन की तरफ ही है। नंबर एट साइन ये बताता है कि ही और she visit you in your dream more frequently. आपके सपनों में वो कुछ ज़्यादा ही आने लग जाएंगे, पर ऐसा नहीं है कि हमेशा के लिए ही अब आते ही रहेंगे, ऐसा नहीं है। कुछ दिनों के लिए ऐसा हो सकता है, या एक दिन में दो बार, उम, या हर दिन एक बार, इस तरह का ड्रीम आपको आ सकता है। आपके ड्रीम जो है आपको कुछ ना कुछ मैसेज ज़रूर देते हैं, तो आप अपनी twin flame stage and mental stage पर आपको ध्यान देना चाहिए और ख़ुद सोचें कि क्या मीनिंग है इसका, क्योंकि अगर आप हर ड्रीम को टेक्स्ट मैसेज करके मुझे पूछते हैं तो मैं बहुत डर जाती हूँ, क्योंकि व्हाट्सअप में आपके रिटर्न ड्रीम को पढ़ना, समझना और फिर उसको टेक्स्ट मैसेज या ऑडियो में जवाब देना, this is not possible. आप खुद सोच के देखिए, अगर कोई आपको, कोई आपको दस लोग हैं और व्हाट्सअप करके कह रहे हैं कि आज मेरी पार्टी में आना ही आना है सेम टाइम पे, वो भी उत-, उसी टाइम पे बुलाए, वो भी उसी टाइम पे, दस के दस सेम टाइम पे बुलाए, तो आप क्या सोचेंगे, मैं किसको, किसकी पार्टी में जाऊं कि नहीं जाऊं। इसीलिए मेरे साथ भी यही होता है, अगर आप लोग अपने ढेर सारे मैसेजेस और क्वेश्चंस कर देते हैं, बहुत लॉन्ग मैसेजेस भी होते हैं, मैं कहती हूँ नहीं कीजिए, मैं नहीं पढ़ पाऊँगी, लेकिन फिर भी आप भेजते हैं। तो मैं यही कहूँगी कि थोड़ा सा या तो बिल्कुल शॉर्ट में लिखें या फिर कंसल्टेशन ले लीजिए, जिससे कि आपकी बातों को क्लियरली समझा जा सके, है ना। नहीं तो अगर आप सिंगल सेंटेंस में लिखेंगे कि क्या रीयूनियन होता है, मैं कहूँगी हाँ होता है, फिर आप कहेंगे कैसे होता है, तो फिर उसके लिए तो मुझे बहुत कुछ बोलना या लिखना पड़ेगा ना। तो इसीलिए session ले लीजिए, वो ज़्यादा ईजी रहेगा आपके लिए भी मेरे लिए भी, ताकि उस टाइम को फिक्स करके किया जा सके, क्योंकि आगे टाइम नहीं होता है। इसी तरह से वीडियोस बनाना, टैरो, ASTROLOGY और इसी तरह के काफ़ी काम हो जाते हैं। ट्विन, अ, ये वीडियोस से रिलेटेड। तो जो ड्रीम में आपको ये बार बार दिखाई देता है तो ये कॉन्शियस एंड सबकॉन्शियस माइंड का जो ब्रिजेस होता है ना, उसको जोड़ता है हमारा ड्रीम। तो ड्रीम ही एक्चुअल में आपकी सोल है। इवन Past Life के ड्रीम भी आपको ड्रीम में दिखाई दे जा सकते हैं। Past Life के इवेंट्स भी आपको सपने में दिखाई दिए जा सकते हैं। तो twin flame journey में आप ये सभी साइंस देखते हैं तो आप समझ लीजिए कि आपका सेपरेशन तो गया काम से, वो गया, वो पीछे हो गया। और एंड रिजल्ट क्या है twin flame journey का, वो रीयूनियन ही है। लेकिन एक बार फिर से कह दूँगी कि रीयूनियन के लिए भागिए मत, जो होगा बिल्कुल डिवाइन टाइम पर होगा, बहुत ही अच्छे टाइम पर होगा जो भी होगा। तो इंतज़ार करें और प्रैक्टिस करते रहें और ग्रेटिट्यूड में रहें और <laughs> मेंटल चेज बिल्कुल भी छोड़ दीजिए, भगवान का नाम लें। Thank you so much, all the best, thank you.